Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary. Welcome to my channel. अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे सेंटेंसेस बोलने की ज़रूरत पड़ती है जैसे अब कहने को बचा ही क्या है, अब देखने को बचा ही क्या है, अब सुनने को बचा ही क्या है, अब समझने को बचा ही क्या है। आइए देखते हैं कि ऐसे हिंदी के सेंटेंसेस को english में बोलने के लिए कौन सा रूल फॉलो होता है। इसके रूल में सबसे पहले what is even left आता है, जिसका मतलब होता है बचा ही क्या है। यहाँ पर ये जो इवन है इसका सेंस यहाँ पर ही से है, जो हम अपने सेंटेंस में एक्स्ट्रा प्रेशर कर रहे हैं कि बचा ही क्या है, इसलिए इसको english में बोलने के लिए हम इवन का यूज़ कर रहे हैं। इसके बाद टू आता है, टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है और लास्ट में नाउ आता है। चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए। अब कहने को बचा ही क्या है। What is even left to say now? What is even left to say now? अब देखने को बचा ही क्या है। What is even left to see now? What is even left to see now? अब सुनने को बचा ही क्या है। What is even left to hear now? What is even left to hear now? अब समझने को बचा ही क्या है। What is even left to understand now? What is even left to understand now? अब बात करने को बचा ही क्या है। What is even left to talk now? What is even left to talk now? अब करने को बचा ही क्या है। What is even left to do now? What is even left to do now? अब एक सेंटेंस आपके लिए, अब खाने को बचा ही क्या है, इसको हम english में कैसे बोलेंगे या आप मुझे कमेंट्स में बताइए। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and make sure you press the bell icon right next to the subscribe button so that you get notified whenever I post new videos. अब हम मिलेंगे नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।